Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं बीपीएससी जो 66 मेंस की पेपर हुई है। आज यहाँ पे GS 2 की पेपर हुई है, तो इसे देख लेते हैं कि किस तरीके की इस बार थी, इजी, मॉडरेट या फिर डिफ़िकल्ट था पेपर, ये देख लीजिए। GS 2 में भी आप देखो कि यहाँ पे 8 क्वेश्चंस आप लोग को टोटल अटेम्प्ट करने होते हैं, 3 सेक्शन होते हैं। तो 3 क्वेश्चंस आपको फर्स्ट सेक्शन से लेना है और सेकंड सेक्शन से भी 3 क्वेश्चन और थर्ड सेक्शन से 2 क्वेश्चंस, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं फर्स्ट सेक्शन, जिसमें कि मेनली आपका पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट है। तो इसमें आपको 3 क्वेश्चन लिखने होते हैं पॉलिटी के। तो चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे प्रेसिडेंट के रोल के बारे में कहा जा रहा है कि जैसे कि फैमिली में एक ओल्ड मैन होते हैं, तो प्रेसिडेंट का भी हमारे देश में वैसे ही कुछ है कि वो हमारे देश में ओल्ड मैन जैसे है फैमिली के, लेकिन सारे चीज़ों की वो अथॉरिटीज़ है। बट समटाइम्स आप देखो कि फैमिली के कुछ नॉटी यंग मेंबर्स होते हैं जो कि वो अगर नहीं सुनते हैं इस ओल्ड मैन का तो वो कुछ नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ को आपको एवेल्युएट करना है। मुझे लगता है कि ये बहुत ही अच्छी क्वेश्चन है जिसमें कि आपसे बहुत सारे डायमेंशंस पूछा जा रहा है कि प्रेसिडेंट के पास कहने के लिए तो सारी अथॉरिटी, हमारे देश में सारा काम जो है प्रेसिडेंट के नाम पे होता है, लेकिन फिर भी आप देखते हो कि प्राइम मिनिस्टर कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जिसमें प्रेसिडेंट भी उसको नहीं रोक पाता है। तो बहुत सारे एंगल्स यहाँ पे निकल कर आ सकते हैं। सेकंड है कि Indian federal structure is constitutionally oriented toward the central government. इसके ऊपर तो आना ही था क्योंकि फेडरलिज्म का फंडा आप लोग को पता है कि बहुत ज़्यादा क्राइसिस देखने को मिली थी फेडरल फीचर जो हमारे देश का है, कोविड नाइन्टीन को देखते हुए भी, और इससे पहले भी कई बार ऐसा सिचुएशन आया है जिसमें हम लोग देखते हैं कि हमारे देश में जो फेडरल फीचर है उसमें कई बार सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट देखने को मिलती है और पूरी तरीके से कंट्रोल जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को ले लेती है अपने अधीन। तो इसके बारे में भी आपको लिखना था। नेक्स्ट है the uneven development of Indian state has created many socio economic and political problems. तो क्रिटिकली एनालाइज करना था, वो भी स्पेशल रेफरेंस टू बिहार, कि बिहार में आपको बतानी है कि जितने भी 28 डिस्ट्रिक्ट है उसमें से आप देखो कि बहुत ज़्यादा सोशियो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स है। एक तो इंडियन स्टेट्स के बारे में बताना है और दूसरा आपको जो है यहाँ पे बिहार के रेफरेंस में ही क्रिटिकली एनालाइज करनी है कि क्या क्यों ऐसा है कि अनइवन डेवलपमेंट है, कहीं पे आ, अच्छी डेवलपमेंट हो रही है, कहीं आपको देखने को मिलेगा कि शिक्षा अच्छा मिल रहा है, हेल्थ फैसिलिटी अच्छी मिल रही है, और कोई कोई जगह ऐसी है जहाँ पे बेसिक फैसिलिटीज़ भी लोगों को नहीं मिल पाती है। तो ऐसा क्यों है, इसके बारे में आपको क्रिटिकली एनालाइज करना है। फोर्थ क्वेश्चन है यहाँ पे the parliament of India is an effective forum of national integration, आपको डिस्कस करना है। It means कि हमारे देश में जो संसद है उसके बारे में आपको बताना है कि कैसे ये हमारे पूरी तरीके से राष्ट्रीय एकीकरण को जो है ये एक प्रभावी मंच है ये, तो इसके बारे में डिस्कस करना है। तो ये 4 क्वेश्चन हैं जिसमें से आपको 3 ही अटेम्प्ट करने हैं। फाइन, अब सेकंड पार्ट में आते हैं। सेकंड पार्ट में क्या क्या क्वेश्चन है। फर्स्ट है कि इकोनॉमिक सर्वे जो बिहार गवर्नमेंट का था 2019-20 का, उस समय मेंशन किया गया था कि बिहार में हाईएस्ट ग्रोथ रेट है और ग्रोथ रेट जो है वो लास्ट 3 इयर्स में आपको देखने को मिलेगा कि जो इंडिया का ग्रोथ रेट है उससे ज़्यादा ग्रोथ रेट बिहार का है, और ये चीज़ें प्रूफ हुई थी इकोनॉमिक सर्वे ऑफ बिहार से।
तो आपको सबसे पहले बताना है कि कौन सी सेक्टर है इकॉनमी की जो कि इस प्रोग्रेस में कंट्रीब्यूट की थी, उसके बारे में डिस्कस करना है। तो ये बहुत कॉमन है, जैसे हमारे इंडिया में भी सर्विस सेक्टर है जो कि सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, तो बिहार में भी आप देखो कि ये हमारा सर्विस सेक्टर ही है जो कि यहाँ पे कंट्रीब्यूट करता है। तो इसलिए इसके बारे में पूरी तरीके से डिटेल लिखना था कि कैसे कंट्रीब्यूट किया, क्या क्या ऐसा हो रहा है और बिहार में किस किस चीज़ को लेकर जो है ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट हो पा रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से लिखनी थी। नेक्स्ट है यहाँ पे कि what are the main causes of disparity in economic and social development prevalent in Bihar, कि क्या क्या कारण है कि हमारे देश में आप देखो बिहार में स्पेसिफिकली यहाँ पे इकोनॉमिक और जो सोशल डेवलपमेंट है उसमें आपको डिस्पैरिटी देखने को मिलता है, यानी कि बहुत ज़्यादा भिन्नता देखने को मिलती है। तो इसको भी क्रिटिकली इवेल्युएट करना था और ये भी बताना है कि सरकार के द्वारा यानी कि बिहार गवर्नमेंट के द्वारा क्या क्या ऐसे मेजर्स लिए गए जिससे कि ये जो इतना ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ है इसको कम किया जा सके। फाइन। उसके बाद आप देखो नेक्स्ट है यहाँ पे what do you understand by demographic dividend, और according to U N F P A report जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि what time India specially Bihar will have the opportunity to reap its benefit. It means कि डेमोग्राफिक डिविडेंड, क्योंकि आपको पता है कि हमारे बिहार में भी बहुत सारा पॉपुलेशंस में भी आप देखो कि ऐसे पॉपुलेशंस है जो कि 15 टू 59 ईयर्स एज के हैं, इसे हम लोग बिहार डेमोग्राफिक डिविडेंड कहते हैं, यानी कि ऐसी पॉपुलेशन का पार्ट जो कि एक्टिव पार्टिसिपेशंस होते हैं किसमें, तो इकॉनमी में। तो बिहार में पॉपुलेशन तो बहुत ज़्यादा है, मोस्ट पॉपुलस स्टेट भी आप कह सकते हो आफ्टर यूपी। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि कैसे जो है बिहार के गवर्नमेंट इसको यूज़ कर सकते हैं और कुछ स्टेप्स भी बताना है कि बिहार में इस तरीके से यानी कि अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड को बेटर तरीके से यूटिलाइज़ करने के लिए क्या क्या स्टेप्स ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how is human development measured, यहाँ पे मेजर्ड कैसे करते हैं और क्या क्या सेवन कमिटमेंट है बिहार गवर्नमेंट की जिससे कि ह्यूमन डेवलपमेंट एजेंडा को अचीव कर सके, और आपको बताना है कि क्या क्या स्कीम्स हैं जिससे कि इस गोल को अचीव कर सके। तो यहाँ पे आपको पता है कि सेवन निश्चय, सात निश्चय जिसको सेवन कमिटमेंट्स भी कहते हैं बिहार गवर्नमेंट की, तो एक्चुअली बेसिकली उसके बारे में आपको बात करनी थी कि क्या क्या सेवन कमिटमेंट्स हैं और क्या क्या गोल है, क्या क्या स्कीम्स उसके लिए लाए गए हैं जिससे कि इस गोल को अचीव किया जा सके। ओके, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो ये सेकंड क्वेश्चन जिसमें कि आप देखो कि इकॉनमी और ज्योग्राफी मिक्सड अप होता है, तो ये पूरा बिहार स्पेसिफिक इस बार पूछ लिया गया है। थर्ड सेक्शन में आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी आता है, तो इसमें आप लोग देखो कि अच्छे क्वेश्चन है। फर्स्ट है कि इंडिया जो है वो second worst affected COVID nineteen nation रहा है पूरे देश में, तो एक वास्ट वैक्सीनेशन प्रोसेस साथ ही साथ social distancing and mask use, ये ओनली सोल्यूशन था जिससे कि इस डेडली वायरस से हम लोग अभी भी है जिससे हम लोग निकल सके। तो आपको कुछ रोल यहाँ पे बतानी है कि हमारे नेशन के द्वारा क्या रोल यहाँ पे प्ले किया गया कोविड नाइन्टीन सिचुएशन को काउंटर करते हुए, और वो भी स्पेशली आपको फोकस करना है मेक इन इंडिया कंसेप्ट को। तो मेक इन इंडिया जो कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा 2015 में लॉन्च किया गया था, जिसके बेसिस पे आप देखो कि काफ़ी ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हमारे यहाँ हुई, पीपीई किट की, ग्लव्स की, मास्क की, तो उसके बारे में आपको बतानी है, ठीक है।
फिर आते हैं हम लोग यहाँ पे टेंथ क्वेश्चन में, जो कि कहा जा रहा है कि आज की डेट में search of life on another planet has been one of the objective of scientist of several nations around the world. It means आप लोग देखते हो कि पूरे विश्व भर में, चाहे वो चाइना हो, यूएसए हो, यूएई हो, चाहे भारत हो, हम लोग सब खोज कर रहे हैं क्या? तो खोज कर रहे हैं कि दूसरे प्लानट में क्या वहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं। तो इसके बारे में आपको बताना है, यानी कि मेनली स्पेस रिसर्च में जितना इंडिया डेवलप किया है उसके बारे में आपको बतानी है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को लेते हुए। इलेवेंथ क्वेश्चन है कि India has argued its defence system through inclusion of variety of arsenal under Make in India programme for its safety and security. तो इस स्टेटमेंट को आपको जस्टिफाई करना है बेसिकली डिफेंस टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट को लेकर। आर्सेनल का जो बहुत ज़्यादा इंक्लूजन किया जा रहा है हमारे मेक इन इंडिया प्रोग्राम में, जिसमें कि आप देखो मैन्युफैक्चरिंग में आर्सेनल का यूज़ किया जा रहा है जिससे कि सेफ्टी और सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा रहती है। तो उस बेसिस पे आपको यहाँ पे बतानी थी, पूरी तरीके से जस्टिफाई करना था इस स्टेटमेंट को कि किस हद तक ये सही है। एंड लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि flood and drought in Bihar has been the major hurdle, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सालों से देख रहे हैं कि बिहार में हर एक साल आपका फ्लड आता है और ड्रॉट आता है। आप नॉर्थ बिहार की बात करो तो फ्लड है, साउथ बिहार की बात करो तो यहाँ पे ड्रॉट है। तो आपको बताना है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्या रोल है जिससे कि यहाँ पे हमारा जो डिजास्टर मिशन मैनेजमेंट है, जितने भी काइंड है डिजास्टर मैनेजमेंट के, तो उसको साइंस एंड टेक्नोलॉजी से कैसे यहाँ पे टैकल किया जा सकता है, टिपिकल एग्जाम्पल्स के साथ आपको बतानी है, ठीक है। तो बहुत तरीके के एग्जाम्पल है और साथ ही साथ ये बहुत one of the easy question आप कह सकते हो, क्योंकि बेटर तरीके से लिखा जा सकता है इसमें, अगर आप चाहो तो बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हो। So these are the question. And yes, section third में याद रखनी है कि साइंस एंड टेक में फोर क्वेश्चंस में से आपको सिर्फ दो क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करते हैं, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है अगर आप सिक्सटी सेवन BPSC की प्रिपरेशन करें या फिर आगे जो सीडीपीओ की भी पेपर होने वाली है तो उसमें भी आप लोग का ये सारे जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो ये आप देख सकते हो कि इस बार जो GS 2 है इसमें बिहार को लेकर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया और इकॉनमी और ज्योग्राफी में पूरे बिहार से ही क्वेश्चन आए, तो काफ़ी बेटर है। आप लोग की कैसी एग्जाम गई इसके बारे में आप लोग बता सकते हो, आ, हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। I hope कि आपको ये जो पेपर है वो सही लगा होगा। मुझे ये पेपर देखकर ऐसा लग रहा है कि ये टफ तो बिल्कुल भी नहीं है, मॉडरेट लेवल का है। प्रॉब्लम ये होती है ना सेकंड पेपर में GS 2 में कि आप सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आओ, because questions are very lengthy और इसमें आपको लिखना भी होता है। एक ही क्वेश्चंस में आप देखते हो कि दो तीन पार्ट होते हैं, काफ़ी लिखना होता है और जितना आप लिख सकते हो मैक्सिमम, it means कि कंटेंट अगर आपने पूरा दिया है, पूरे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किए हैं तो फिर आपका वेल एंड गुड है। ओके, तो इसमें ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है और कुछ ऐसा नहीं है, ईजी टू मॉडरेट ही मैं इसे कहूँगी। ईजी इसलिए कहूँगी क्योंकि अगर आप लोग अच्छे से पढ़ के गए हो, करंट अफेयर्स से बिल्कुल अवेयर हो, तो फिर ये आपको कोई भी क्वेश्चंस को टैकल करने में कहीं पे भी प्रॉब्लम नहीं आपको फेस करना पड़ा होगा। तो इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि कुछ आप पढ़ो या ना पढ़ो, लेकिन करंट अफेयर्स से ज़रूर अवेयर रहिए। तो डेली न्यूज़पेपर आप फॉलो कर सकते हैं या फिर vision ias की मंथली या फिर कोई और भी इंस्टीट्यूट की जो मंथली मैगजीन होती है ना, उसको ज़रूर आप फॉलो करो, तभी आप लोग इस तरीके के क्वेश्चंस को आराम से लिख सकते हो। आपके पास वेरिएशंस होगा, डायमेंशंस होंगे, तभी आप लोग अच्छे से लिख पाओगे। ओके, सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। कल मुझे लगता है कि ऑप्शनल पेपर्स होंगे, तो जो जो ऑप्शनल पेपर्स की मुझे क्वेश्चन पेपर मिलते जाएगी मैं आप लोग के साथ डिस्कस करते जाऊँगी। तो इसकी जो पीडीएफ है वो मैं अपनी टेलीग्राम चैनल जो कि रिसोर्स पॉइंट के नाम से वहाँ पे अपलोड कर दी हूँ, आप लोग वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिए। टेलीग्राम में रिसोर्स पॉइंट ही आप लोग सर्च कीजिएगा तो आपको हमारी चैनल मिल जाएगी, ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पे सारी आप लोग को जो भी, अ, टॉ-, टॉपिक लेसन की जो अपडेट्स होती है वो मिलते जाती है और साथ ही साथ पीडीएफ भी आप लोग को वहीं पर मिल जाती है। तो मिलते हैं कल हम लोग इसी के साथ। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।